नवरात्रि इतनी बढ़िया गई है ना, अब बस चिकन की क्रेविंग हो रही थी। First thing we ordered at AB's was everything non vegetarian on the grill.
और स्वाद तो इतना बढ़िया था ना, हम देखने ही चले गए कि बन कैसे रहा है।
इनके तो वेज टिक्के भी इतने बढ़िया थे और wish-grill ने तो हमारी सारी विशेस पूरी कर दी।
इनकी टिक्की और गोलगप्पे तो एकदम स्ट्रीट स्टाइल थे, यही खाते रह गए, पता ही नहीं चला कि बुफे भी खाना था। वो बस यार, हर चीज़ की नहीं बनानी video।
Mix it and match it. Just look at the color and the flavor. All of it made it look so worth it. Cheers तो बनता है। सिर्फ वीडियो के लिए पता नहीं क्या क्या करवाता रहता है ये। खाना तो डिप करके ही है, थोड़ा जल्दी कर ले।
अच्छी तो लग रही है, इतना क्या हो गया। इससे बढ़िया तंदूरी चिकन मैंने नहीं खाया कहीं, बट अभी भी ना कुछ कमी लग रही है। ओ चटनी तो मैंने लगाई ही नहीं, बट अब देखने में इतना बढ़िया लग रहा है ना, ये मैं खाऊंगा ही नहीं, शो पीस बना लो इसका।
वैरायटी की तो कमी ही नहीं है यार। I mean, दो चक्कर लगाने पड़ गए और पेट में limited space. This is really not fair.
इसी का लेना है क्या सारा मज़ा, जल्दी करो
और कुछ खाए ना खाए, ये तो ज़रूर खाना है। आधा स्वाद तो खुशबू से ही आ गया।
बस। और कितनी डालनी है ग्रेवी। और रोगन जोश तो इतना बढ़िया लग रहा था ना देखने में, एकदम फुर्सत और तसल्ली से बिछाया है इसको।
और सूप के टाइम पे देखो जल्दी हो रही थी। <laughs> एक एक पीस तो फिश करी और एग करी का भी बनता है।
You know what makes everything better? Oreo. And you can never go wrong with some extra chocolate. But the pan ice cream was an absolute showstopper. And the saunf was like a cherry on the top. It was that good.
Ice cream वाइसक्रीम तुम देख लो, मैं तो फोकस कर रहा हूँ गुलाब जामुन और हलवे पे।
यार जलेबी नहीं खानी?
आइसक्रीम से फुर्सत मिले तो ना।
Brownies. The grand feeling of eating at Absolute Barbecues is something that no one should miss out on. It's your time to try it out now. Tried and tasted restaurants for you with deals, delights and drama. Like, comment, share and subscribe. और घंटी ज़रूर बजा के जाना।